Hello everyone, welcome back to my channel. आज के इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे use of it. It का प्रयोग हिंदी में जानेंगे। इसमें हमने अफर्मेटिव और निगेटिव और इंट्रोगेटिव के कुछ examples लिए हैं और उनको स्ट्रक्चर के साथ समझाया गया है। तो आप लोग इस वीडियो को पूरा कंप्लीट ज़रूर देखिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वैसे it का प्रयोग सब्जेक्ट के रूप में किया जाता है। It का प्रयोग जानवरों या पशुओं या पक्षियों और निर्जीव वस्तुओं के लिए किया जाता है। It का हिंदी मतलब होता है यह और this means यह होता है, लेकिन वो निर्जीव और सजीव दोनों के लिए प्रयोग किया जाता है। ये सिर्फ जानवरों, पशु पक्षियों और निर्जीव वस्तुओं में यूज होगा, इतना याद रखना है। It वाले जो सेंटेंस होंगे उसमें सब्जेक्ट कभी-कभी नहीं दिखाई पड़ता है, तो उसमें हमें it से स्टार्टिंग करना होगा। जैसे यहाँ पर पॉजिटिव सेंटेंस लिए हैं हमने, it फिर is M R या वॉज वेयर, अगर था थी होगा तो वॉज लगेगा, और है है तो इज और हूँ तो इसमें आर लगाएंगे, वॉज लगेगा। तो इस तरह से आप लास्ट में था थी यूज करेंगे, उसके हिसाब से लगाएंगे, सब्जेक्ट तो it ही रहेगा। अगर अदर पार्ट लिखेंगे, कॉम्प्लीमेंट जो होगा वो लिखेंगे। तो चलिए पहला सेंटेंस बनाते हैं। इसमें लिखा है शाम है या शाम का समय है, तो इसमें it से स्टार्टिंग करेंगे। तो इसमें सबसे पहले लिखेंगे it, फार्मूले के हिसाब से it. अब है तो यहाँ पर इज लगाएंगे और इसमें हो जाएगा इवनिंग। इवनिंग मीन्स शाम होता है, तो ये हो जाएगा it is evening, शाम है या शाम का समय है, तो it is evening. Next लिखा है रविवार था या रविवार का दिन था, तो इसको लिखेंगे it was, इसमें था लगा हुआ है लास्ट में तो वॉज लिखेंगे, और Sunday, S U N D A Y Sunday, it was Sunday. Next है शिमला में बहुत सर्दी पड़ती है, तो इसका हो जाएगा शिमला में, तो इसमें it से स्टार्टिंग करेंगे, it पड़ती है तो इसमें इज लगाएंगे, is very cold means ठंडक या सर्दी, कोल्ड। अब शिमला में है तो इन शिमला लिखेंगे, in Shimla, S H I M L A, Shimla हो गया। नेक्स्ट है जोरों से वर्षा हो रही है, तो इसको बनाएंगे it is, it is raining, rain means बारिश होता है, I N G लगाएंगे तो रैनिंग हो जाएगा। जोर से है तो हैबली लिखेंगे, हैबली मीन्स जोर से, H E A B I L Y, heavily means जोर से हो गया। तो इस तरह से हमने चार अफर्मेटिव के बना दिए, जिसको पॉजिटिव सेंटेंस बोलते हैं। अब देखते हैं निगेटिव के। निगेटिव सेंटेंस में स्ट्रक्चर तो बिल्कुल सेम है, इसमें it आ जाएगा शुरुआत में, फिर इज एम आर या वॉज वेयर लगाएंगे। सब्जेक्ट जो होगा उसके हिसाब से, मतलब जो लास्ट में होगा उसके हिसाब से लगाएंगे, फिर नॉट लग जाएगा, फिर कॉम्प्लीमेंट लिखेंगे। तो पहला एग्जाम्पल लिखा है अभी सुबह नहीं है, तो इसमें लिखेंगे it नहीं है तो इज नॉट लिखेंगे, is not morning. Morning means होता है सुबह, I N G जोड़ेंगे तो मॉर्निंग हो जाएगा। नाउ अभी, तो अब की हो गई नाउ। राजस्थान में बहुत सर्दी नहीं पड़ती है, तो इसमें हो जाएगा it is not, बहुत सर्दी की लिखेंगे very hot, very hot in Rajasthan. तो राजस्थान की आर ए जे ए एस और थान टी एच ए एन, राजस्थान। तो इस तरह से हो जाएगा it is not very hot in Rajasthan. अब देखते हैं नेक्स्ट। अगला जो सेंटेंस लिखा है वह है हवा जोरों से नहीं बह रही है, तो हवा की नहीं लिखेंगे, यहाँ पर it लिखेंगे, it से स्टार्टिंग होगा, it is not, और बहना के होता है blow, B L O W, I N G लगाएंगे, हवा बह रही है तो ब्लोइंग हो जाएगा, और हार्ड जोर से, हवा बहने की होती है ब्लोइंग हार्ड, जोर से है तो इसलिए ब्लोइंग हार्ड हो जाएगा। नेक्स्ट है आज बहुत ठंडी नहीं है, तो it लिखेंगे शुरुआत में, is not very cold means ठंडी, और इसमें लिखा टुडे तो ये लास्ट में जोड़ देंगे, बन गया कंप्लीट। अब देखते हैं नेक्स्ट। अगला है इंट्रोगेटिव सेंटेंस। इसमें हमें क्या शुरुआत में जिसमें आ जाएगा उसमें इज एम आर बज वेयर शुरू में लिखेंगे, पहले आ जाएगा, फिर it लिखेंगे, उसके बाद कॉम्प्लीमेंट, लास्ट में क्वेश्चन मार्क लगाएंगे। और डबल इंट्रोगेटिव होगा जिसमें क्या कौन कैसे कब बीच में आएगा तो उसका स्पेलिंग पहले लिखेंगे। तो यहाँ पर लिखा है क्या बर्फ़ गिर रही है, तो यहाँ पर क्या की स्पेलिंग नहीं लिखेंगे, यहाँ पर हमें इज लिखेंगे पहले, तो यहाँ पर इज हो गया। अब लिखेंगे सब्जेक्ट it, it हो गया, और स्नो मीन्स बर्फ गिरना, S O N W I N G, snowing हो जाएगा। Is it snowing. क्या शिमला में बहुत सर्दी पड़ती है, इसमें भी इज लगाएंगे, इज, अब it हो जाएगा वेरी, बहुत सर्दी, वेरी कोल्ड इन शिमला, तो S H I M L A Shimla, last में क्वेश्चन मार्क। तो नेक्स्ट है राजस्थान में बहुत गर्मी क्यों पड़ती है, तो इसमें हो जाएगा क्यों की स्पेलिंग पहले, तो यहाँ पर हो जाएगा वाई, अब यहाँ पर इज हो जाएगा it, अब इसमें हो जाएगा बेरी, बहुत है तो बेरी हो जाएगा hot. In Rajasthan, in Rajesh, R A J A S T H A N बन गया। अब देखते हैं नेक्स्ट, आज रिमझिम वर्षा कैसे हो रही है, तो यहाँ पर कैसे की लिखेंगे how, how is it, ये सब्जेक्ट है, ये हेल्पिंग वर्ब है, और इसमें हो जाएगा ड्रेजिंग मीन्स, अ, रिमझिम वर्षा, तो दार्जिलिंग हो जाएगा, D I R double Z L I N G, Darjeeling today, last में क्वेश्चन मार्क। अब लास्ट वाला सेंटेंस लिखा है श्रीनगर में बर्फ कब गिर रही थी, तो यहाँ पर व्हेन आ जाएगा सबसे पहले, W H E N when. अब इसमें हो जाएगा इज, ए वॉज लगेगा, थी है तो was it snowing, S N O W I N G, snow होता है, I N G लगा है, स्नोइंग हो जाएगा। इन श्रीनगर, श्रीनगर की लिखेंगे एस आर आई और एन ए जी ए आर, ये हो गया श्रीनगर, लास्ट में क्वेश्चन मार्क लगेगा। तो इस तरह से फ्रेंड्स हमने ये पूरे चौदह तेरह सेंटेंस कंप्लीट करा दिए हैं। तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूँ आप लोगों को ये एट वाला वीडियो पसंद आया होगा। अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेड कलर के बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लो, और हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye bye. Thank you for watching this video.